यूक्रेन यूद में अब तक की सबसे बड़ी धंकी सामने आई है ये धंकी रूस के उस शक्स ने दिये है जो खुद चार साल तक देश के परमाणू बमों का रखवाला हुआ करता था रूस की राश्पती पोतेन की बेहत करीबियों में श्युमार इस शक्स ने अमारेकों को चेतामी देते हुए ये कहा कि अगर उसने यूक्रेन को परमाणू हत्यार दिये तो कीव को मिट्टी में मिला दिया जाए यूक्रेन को एफ-16 मिलेगा क्या कीव में परमाणू धमाखा होगा क्या जैलन्सकी को एथमी हत्यार मिलेंगे जवाब में पुतेन परमाणू बंखा बटन दबाएंगे यूक्रेन युद्ध में ये अब तक की सबसे खौफ़नाग धमकी है इधर उधर की कोई बात नहीं सीधी और साफ चेतावन धमकी का हर लव्द बहुत डरावना है चेतावनी किसने दी है? क्या कहा है? आपको सब कुछ बताएंगे अभी आप इस धमकी का ट्रेलर देखिए जो सच साबित हुआ तो मनजर कुछ ऐसा सामने आएगा ज़रा देखिए अगर रूस ने सीधे की उपर परबाणो बंप खोड़ा तो क्या होगा? जानकारों के मताबिब जहां बंप हटेगा वहाँ एक किलोमेटर तक हर चीज पूरी तरह से कल जाएगी एक किलोमेटर के बाद शॉक वेब निकलेगी जो धमाके से करीब दो किलोमेटर तक की सारी गेमारतों को मिठी में मिला देगी शॉक वेब दूर तक तबाही मचाती रहेगी धमाके के बाद सबसे बुरा होगा रैडियेशन का सहर जो दर्दनाख मौत देगा रैडियेशन की चपेट में आए लोग कुछ घंटे, कुछ दिनों तक भले ही बच्च हैं लेकिन उनका जिन्दा रहना मुश्किल होगा अगर पुतिन ने परमाणू बम का बटन दबा दिया तो यकीन मानिये सच मुछ ऐसा ही होगा ऐसा होता क्यों दिख रहा है? उसकी वज़ा भी समझे अमेरिका ने योकरेन को फाइटर जेट F-16 देने का रास्ता साफ कर दिया है जो रूस को हरकिज मन्जूर नहीं है अगर पश्चिम के देशों ने योकरेन को परमाणू हत्यार दिये तो रूस बिना सोचे सबसे पहले परमाणू हमला करेगा तब परमाणू विश्व युद्ध को टालना ना मुम्किन होगा पश्चिम के देश पुतिन को कम आखने के गलती नहीं करे योक्रेन में परमाणू धमाके पर देमेत्री मेधवेदेव की ये धमकी बिटन के अकपार डेली मेल में छपी है रूस के पूरू राश्रपती और इन दिनों सुरक्षा परिशत के उप्रमुक मेद्वेदेव ने योक्रेन युद्ध के दशकों तक चलने की आशंका भी जताई है उनके मुताबिक बीच बीच में युद्ध विराम मुम्किन है लेकिन रुकावत के बाद युद्ध फिल से बढ़क सकता है मेद्वेदेव ने हाल ही में वियतनाम दोरे पर ये बाते कहीं गौर करने वाली बात ये भी है कि वियतनाम वो देश है जहां अमेरिका को हार का सामना करना पड़ा था, पीठ दिखा कर भागना पड़ा था, ऐसे में मुम्किन है कि मेद्वेदेव ने पश्चिमी देशों को धमकाने के लिए कोटनेतिक लिहाच से एहम वियतनाम को जानब पूच कर चुना हो, मेद्वेदेव ने पश्चिमी देशों खास कर अमेरिका को सीधे और सक्त लैसे में का कि वो इस मुगालते में ना रहें कि पुतिन न्यूक्लियर ट्रेगर नहीं दबाएंगे, मतलब सीधा है कि परमाडू वार हेड के साथ रूस की मिसाइल कभी भी यूक्रेन पर गिर सकती है, मेद्वेदेव रूस के कोई आम शक्स नहीं है, वो पुतिन के आलावा रूस की एकलौती जिन्दा शक्सियत हैं, जिनकी उंगलीर रूस के परमाडू बटन खग रहे चुटी है यह रूस का वही परमाडू ब्रिफ केस है, जिसके साथ पुतिन अक्सर देखे जाते हैं, यूक्रेन से युद्ध के बाग भी पुतिन कई बार इस नियूक्लियर ब्रिफ केस चिकट के साथ देख चुके हैं मेद्विदेव यूक्रेन पर कितनी कड़ी लाइन लेते हैं, इसे समझने के लिए आपको उनके हालिया बयानों पर गौर करना होगा उन्होंने हाल ही में यूक्रेन की सरकार को एक संक्रमण करार दिया था, युद्ध के बाद यूक्रेन के पूरी तरह से मिट्टी में मिलने का दावा किया था इन धमकियों और बयानों के बीच सबसे बड़ा खत्रा परमाणू हमले का है, क्योंकि पुतिन खुद भी योग्रेन पर एटम बंप खोड़ने की धमकी दे छुके हैं, अगर परमाणू हमला हुआ तो समझना ये भी जरूरी है कि किस देश के पास कितने एटम बंप है दुनिया भर में परमाणू हत्यारों की तादा 13,865 बताई जाती है, इन में से 90 फीजदी परमाणू हत्यार रूस और अमेरिका के पास हैं, रूस के पास 65 तो अमेरिका के पास 6,185 एटमी हत्यार है अगर रूस ने पहले परमाडू हमला किया तो क्या अमेरिका भी एटम बम से जबाब देगा? जाहिर है इसकी आशंका पुतिन को पहले से आपकी जानकारी के लिए बता दें कि परमाडू हमले में खुद को रैडियेशन से बचाने के लिए पुतिन के लिए एक खास लिफ्ट तैयार की गई है जिससे जुड़ी दो सुरंगे गूस के लिए परमाडू कवच जैसी है सवाल है क्या इस सुरंग और सुरंग से लगे समंदर में रूस के नियो क्लियर बेड़े की हरकत बढ़ने वाली है अमेरिका की परमाडू मिसाइलें कहां कहां तन गई है रूस की परमाडू से नाय कहां कहां सज गई है क्या जैलन्सकी की जिद से परमाडू जंग की चंगारी भड़कने वाली है इन सवालों के जवाब बस मिलने ही वाले है इस पीच योक्रेन की खुफिया एजैंसी ने एक ऐसा दावा किया है जो किसी परमाडू धमाके से कम नहीं है योक्रेन के खुफिया एजेंसी ने कहा है कि रूस जपोरेजिया न्योक्लियर प्लांट के करीब बहुत जल्दी उकसावे की कार्रवाई कर सकता है वो न्योक्लियर प्लांट के करीब हमले की योजना बना रहा है इसके बाद वो रेडियो एक्टिव चीजों के रिसाव का अयलान करेगा जाहिर तोर पर इसका ठीक राव वो योक्रेन पर ही खोड़ेगा योक्रेन ने बीतेर अविवार को भी दावा किया था जाहिर पर इसके बीतेर अविवार को भी दावा किया पानन फानन में जेनरेटर स्टार्ट किये गए ताकि न्योक्लियर रियक्टर की पूलिंग पर असर ना पड़े और अंजाम के तोर पर परमाणू आपदा सामने ना आए अगर बीजल का इंतसाम नहीं होता जेनरेटर नहीं होते तो जापरेजिया में परमाणू धमा का भले ना होता लेकिन परमाणू रिसाओ की वज़ा से बहुत बड़ी आपदाज जरूर आ जाते वैसे तब के दावे के मताविक दीसल का स्टॉक सिर्फ 10 दिन होगा था इस में से 8 दिन गुज़र चुके हैं यानि अब समय सिर्फ 40 घंटे का ही बचा है अब तक ये साफ नहीं हो पाया है कि जापरेजिया की विज़ी सप्लाई बहाल होई या नहीं यानि अगले दो दिन में यहाँ पर एक्स्टरनल पावर सप्लाई बहाल नहीं होई तो खत्रा सिर्फ योक्रेन या यूरप पर ही नहीं पूरी दुनिया पर मंड़ा रहा है इस परमाणो ठिकाने में तरासदी कभी भी आ सकती है क्योंकि कभी योक्रेन आरोप लगाता है कि रूस जपरेजिया नियोक्रियर प्लांट पर बंबारी कर रहा है तो कभी रूस दावा करता है कि योक्रेन इस पावर प्लांट को हासिल करने के लिए कहां गोला बारी कर रहा है इस फीच योक्रेन के खुपिय आइजनसी ने दावा किया है रूस ऐसा योक्रेन के पलटवार को रोकने के लिए कर रहा है वैसे ही योक्रेन का ये दावा खोखला दिख रहा है क्योंकि आईए ये के काम में रुखावट डालने के आरोब पर खुद आईए ये ने भी मुहर नहीं लगाई है वारेज़्ा में हाला कर रहा है ये वारी रूस वीमान चुकाई यही वारी है, की यहारी रूस अपने लोको सुरक्शी भीमान चुकाई रосійські окупанти проводять так звану евакуацію місцевих жителів з тимчасово окупованого Токмака Запоріжської області у напрямку населеного пункту Бердянськ Цій процедурі підлягають представники так званої місцевої влади, колаборанти, діти, вчителі та вихователі При цьому батькам дітей погрожують не зарахувати навчальний рік в разі відмови евакуювати дитину На АЗС спостерігаються черги за пальним. Усім водіям повідомлено, що нових поставок пального не планується सवाल ये कि जपरज्या में ऐसे हालात पैदा क्यों होए तो इसके लिए आपको 15 महीने पीछे जाना होगा 24 फर्वरी 2022 को योक्रेन पर हमले के वारन बार रूस ने जपरेज्या पर कपजा कर लिया था यहां के करीब 80-30 इलाखे पर काबिज रूस ने बेहत एहम न्यूक्लियर पावर प्लान्ट को भी अपने कपजे में ले लिया था योक्रेन कई बार जपरेज्या को दोबारा हासल करने की नाकाम कोशिश कर चुका है वो प्रोपेगंडा करने से भी नहीं चूकता जबकि पुते ने कि जपरेज्या समेथ योक्रेन से अब तक छिंच जोगे तमाम इलाखों के लोगों का दिल जीतने में जुटे हुए है रास द्वा द्री रास अज़ाया हैुए आध जेजने से बusteने बStudम जाल content उ बिव चाले की ढखिंगों कि प्हाली है वी में आएला अपचेशना बरी के तो प्राफ़ों कि आव मंतल्य अधर बाम्拜拜END को ने सहां हाँ इनेवा हाई प्राइबstर शहें 13 suka क cheer walking luck on रूस की सेना बहुत ताकतवर, खुट पुतिन का इरादा पॉला दी है ऐसे में योक्रेन का वजूद खत्म होगा या फिर सोवियत संग से अलग हुआ ये देश रूस में मिल जाएगा ये सिर्फ पुतिन ही जानते है ये सिर्फ पुतिन ही जानते है